हाय, इस video में हम पढ़ेंगे URBANISATION AND ECONOMIC DEVELOPMENT। देखिए, जिस तरह से URBANISATION हो रहा है उस हिसाब से ECONOMIC DEVELOPMENT भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। ओके, तो जिस तरह से सिटीज़ जो है ये एक एडवांस लेवल पे पहुंच चुकी है because of this URBANISATION, human DEVELOPMENT के अंदर भी काफ़ी चेंज आ चुका है। जैसे कि प्रोडक्टिविटी काफ़ी बढ़ चुकी है, कॉम्पिटिटिवनेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है because of the advantage of the city. City जिस तरह से एक एडवांटेज लेवल पे, ओके, मतलब इकोनॉमिक जिस तरह से ग्रोथ हो रही है सिटीज़ के अंदर, उस हिसाब से ह्यूमन DEVELOPMENT भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। तो जिस तरह से डेमोग्राफिक जो है, मेनली डेमोग्राफी जो है सिटीज़ का वो काफ़ी बढ़ रहा है, एक अपॉर्चुनिटी बन गई है। ओके, एक अपॉर्चुनिटी हब बन चुका है मेनली सिटीज़। तो इसके वजह से मेनली नॉलेज हो गया, इनोवेशन हो गया, ओके, प्रोडक्शन हो गया सर्विसेज का, और बहुत सारे जो फैसिलिटीज़ है, okay, in the trade and commerce, ये सभी बढ़ रही है इन टू द सिटीज़, जिसके वजह से मेनली ह्यूमन DEVELOPMENT हो रहा है और ECONOMIC DEVELOPMENT हो रहा है। तो अभी जो है लेटेस्ट जो ट्रेंड है जो सिटी ले जा रही है मेनली, वो नए नए टेक्नोलॉजी, ओके, और उसके बाद जो भी लर्निंग हो गया, शेयरिंग हो गया, मतलब इस टाइप से अलग-अलग चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा मिल रहा है because of the DEVELOPMENT of the cities. तो जो कल्चर हो गया, पॉलिटिकल हो गया, सोशल, इकोनॉमिक, ये सभी मैक्सिमम चेंजेस आ रहे हैं, okay, because of the URBANISATION ECONOMIC DEVELOPMENT काफ़ी बढ़ रहा है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो URBANISATION हो रहा है, ओके, इन द सिटीज़ के अंदर, इससे काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को मिल रहा है। In the cultural, political, social और इकोनॉमिक चेंजेस हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। अभी हम कुछ इकोनॉमिक रोल देखेंगे जो मेनली URBANISATION से हुआ है। ओके, जैसे कि मेनली इकोनॉमिक ऑफ एग्लोमरेशन हो गया, मतलब ये कि सिटीज़ के अंदर जो है वो इकोनॉमी के तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है मेनली जो सिटीज़ में जो लोग काम करते हैं, ओके, उनके सिटीज़ में जो काम करते हैं वो मेनली स्पेशलाइज होते हैं, ओके, तो उनकी डिमांड बढ़ रही है, मेनली डिमांड बढ़ रही है तो उनमें उससे क्या हो रहा है, प्रोडक्शन बढ़ रहा है, तो पर प्रोडक्शन बढ़ने की वजह से क्या हो रहा है, इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है। तो ये जो है ये बहुत ज़्यादा जो है इको जो, जो देश का जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, ओके, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा दे रहा है ये, जो जिस तरह से सिटीज़ के अंदर ECONOMIC DEVELOPMENT हो रहा है, because of that देश का भी जो ECONOMIC DEVELOPMENT है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है ये बढ़ रहा है because of the cities, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत मैसिव, मतलब बहुत ज़्यादा मैसिव में क्या हो रहा है, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक चीज़ें जनरेट हो रही है, मेनली प्रोडक्शन बढ़ रहा है, okay, because of the DEVELOPMENT of the cities economic growth बहुत ज़्यादा हो रहा है, डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसके वजह से जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है वो भी ज़्यादा बढ़ रहा है। जैसे कि हम देखते कुछ ऐसे देश है जहाँ पे अर्बन जो है, okay, urban area, urban area के वजह से जो जीडीपी में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हुई है, ओके, और ग्रोथ होगी टिल 2025 तक, ओके, जिसमें China, United State, India, Brazil, Mexico, okay, ये बहुत बड़ी बड़ी, ओके, मतलब ये जो देश है इन्होंने बहुत ज़्यादा जीडीपी में ग्रोथ लेके आए, ओके, और आगे चल के लेके भी आएंगे इन 2025 तक। जैसे चाइना जो है, जो ग्लोबली ग्रोथ किया है, मतलब ग्लोबल ग्रोथ जो है उसमें 31.2, ओके, इतना परसेंटेज कंट्रीब्यूट करता है। Then United State ten point, ten point seven percent contribute करता है in the, in the global growth के अंदर, okay. Then India 3.7%, Brazil 2.8%, Mexico 1.6%, इतना जो है मेनली क्या कर रहे हैं, ये कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। जो, जो ग्लोबल ग्रोथ होगी, ओके, जो ग्लोबल ग्रोथ होगी उसमें ये जो देश है ये काफ़ी ज़्यादा मतलब क्या कर रहे हैं, एड ऑन कर रहे हैं mainly, okay, in the economic growth, okay, of the GDP. So the urbanisation जो है ये मेनली क्या हो रहा है, इसके वजह से, URBANISATION के वजह से जो इकोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड हो रही है, ओके। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन का सेटअप हो गया बहुत सारे जगह पे, क्योंकि इनको क्या हो गया, देखिए URBANISATION के वजह से mainly industry, mainly industrial, industrialisation हो गया, इंडस्ट्रियलाइजेशन के वजह से URBANISATION हो गया, ओके। तो इसके वजह से मेनली उसके अंदर जो है सिटीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा स्पेशलाइजेशन बढ़ गया, जिससे क्या हो रहा है, प्रोडक्शन बढ़ रहा है अल्टीमेटली, ओके। तो ओके, प्रोडक्शन बढ़ रहा है because of only the specialisation in the services. तो अभी है, ये देखें हमने इकोनॉमिक ऑफ एग्लोमरेशन, ओके। अभी देखेंगे हम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। तो इकोनॉमिक जनरेट हो गई, ओके, मेनली इकोनॉमिक किस तरह से जनरेट हो रही है, इकोनॉमिक किस तरह से एड ऑन हो रही है into the GDP because of the this urbanisation. Then employment generation हो रहा है। देखिए लार्ज अर्बन एरिया जो है और सिटी जो है वो मेनली देखा जाता है किसके लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए देखा जाता है, क्योंकि लोग जो है वो कहाँ अर्बन एरिया में किस लिए जाते हैं, because of the, because of the unemployment, employment देखने के लिए वो सिटीज़ के अंदर जाते हैं, जिसके वजह से क्या हो रहा है, मेनली पुवर्टी जो है, गरीबी है, वो कम होते जा रही है, और जो रूरल पॉपुलेशन है वो किस तरह शिफ्ट हो रहे हैं, सिटीज़ के अंदर शिफ्ट हो रहे हैं। तो ये जो है, अ, जो, जो URBANISATION के वजह से मेनली जॉब क्रिएट हो रहे हैं, ओके। और ये जो है सिटीज़ एक पोटेंशियल लेबर मार्केट बन चुका है, because they are getting the job into the cities. इसीलिए जो लोग हैं अर्बन एरिया से कहाँ जा रहे हैं, मतलब रूरल एरिया से अर्बन एरिया के अंदर जा रहे हैं। Then the synergistic effect of the city cluster. देखिए सेम टाइप के अगर कहीं पे दो सिटी है, अगर सेम टाइप के अगर काम करते, सेम टाइप के फंक्शन करते, ओके, तो इसके वजह से क्या हो रहा है मेनली, इसके वजह से, इसके वजह से उन दोनों में क्या हो रही, कंपटीशन हो रही, कंपटीशन के वजह से उनके अंदर प्रोडक्शन बढ़ रहा है। तो जो सिटीज़ है उनको मेनली प्रोडक्शन, ओके, जो भी उनकी गुड और सर्विसेज है जो, जो प्रोड्यूस करते हैं, ओके, वो उनके बेस पे उनको क्या किया जाता है, क्लस्टर किया जाता है। ओके, कोई लो क्वालिटी का प्रोडक्शन या सर्विस प्रोवाइड करता है, कोई हाई क्वालिटी का करता है। तो जिस तरह से, ओके, जिस तरह से क्वालिटी के बेस पे भी हम उनको क्लस्टर कर सकते हैं। देन टाइप ऑफ गुड के ऊपर भी कर सकते हैं। तो अलग-अलग जो सिटीज़ है उनको हम हायरार्की लेवल पे रखते हैं कि ये जो सिटीज़ है ये अच्छा प्रोडक्शन करती है, ये सिटी ये कम प्रोडक्शन करती है या लो क्वालिटी का प्रोडक्शन करती है। तो ये सब चीज़ें किस तरह से होता है, बिकॉज ऑफ द स्पेशलाइजेशन. जिस सिटी में जिस तरह से स्पेशलाइजेशन होगा उस हिसाब से वहाँ पे प्रोडक्शन होगा। अगर देखिए ये मेनली इसके वजह से क्या होता है, इसके वजह से दोनों में कंपटीशन बढ़ती है, ओके, और आउटपुट डेफिनेटली अच्छा आता है। Then high productivity of the cities lead to high national development. तो अगर ज़्यादा प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है, ओके, सिटीज़ के अंदर, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, नेशनल डेवलपमेंट भी ज़्यादा हो रहा है, ओके। तो ये क्या है दोनों एक डायरेक्ट, ये क्या है दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर सिटीज़ के अंदर प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है, इसका मतलब क्या होगा, मेनली जो नेशनल डेवलपमेंट है वो भी बढ़ रहा है। सो इट मीन्स जो हाई लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है नेशनल डेवलपमेंट के लिए। Then variation in the growth in the in between cities, तो अलग-अलग सिटीज़ के बीच में अलग-अलग जो है as per the economic growth, ठीक है, वो मतलब वेरिएशन होता है। तो जिस तरह से इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, ठीक है, ये मेनली किसके ऊपर डिपेंड करता है, वहाँ पे किस तरह की पॉपुलेशन है। तो पॉपुलेशन ग्रोथ मेनली डिपेंड करती है इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर। तो इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, okay, on the population growth के ऊपर। अगर किसी देश में अगर पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है, इसका मतलब क्या है, वहाँ पे इकोनॉमी भी ग्रोथ होगी, ओके। तो इस तरह से मेनली ये भी डिपेंड करता है कि वहाँ की जो लोकेशन है वो किस तरह से, क्लाइमेट किस तरह से, उस सिटी का क्लाइमेट किस तरह का है, रिसोर्सेज क्या क्या अवेलेबल है, वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह का है, गवर्नेंस, सूटेबल इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरह से है। तो ये सभी चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं, ओके, कि सिटीज़ का बहुत सारा जो क्लाइमेट है, Environment है, वहाँ की जो भी रिसोर्सेस है, कैसा एडमिनिस्ट्रेशन है, ये सभी चीज़ें डिटरमाइन करता है वहाँ के इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर। क्योंकि अल्टीमेटली जो लोग अगर वहाँ जाएंगे देन ओनली वहाँ पे क्या होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ होगा। और लोग क्यों जाएंगे, because of all this, okay, चीज़ें के मतलब all this thing will influence the people to shift from the rural area to urban area. Okay, तो सिटीज़ के ऊपर भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। जैसे सूरत हो गया, ये वेस्टर्न इंडिया का कंट्री है, तो वेस्टर्न इंडिया का सॉरी मतलब सिटी है, तो इसके वजह से यहाँ पे जो है मेनली क्या हो रहा है, नेशनल एवरेज जो है वो काफ़ी बढ़ रहा है। ओके, तो उसके बाद mobilisation and urbanisation of resources, तो जैसे जिस तरह से डिमांड बढ़ती है, ओके, उस हिसाब से क्या होता है, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। तो डिमांड जो है, डिमांड इंक्रीज होता है, तो ये बहुत सारे रिसोर्स जो अलग-अलग जो रिसोर्सेस होता है इसके ऊपर भी डिपेंड करता है। और फिर रिसोर्सेज जैसे अलग-अलग रिसोर्सेज उसके लिए चाहिए भी होते हैं। अगर मान लीजिए डिमांड बढ़ रही है तो इसका मतलब क्या है, अभी वो डिमांड को फुलफिल करने के लिए रिसोर्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो रिसोर्स ज़रूरी होते, फिर उससे हिसाब से प्रोडक्शन भी बढ़ता है। ओके, ये मेनली कॉमन फीचर है किसी भी अर्बन एरिया के अंदर। अगर डिमांड बढ़ेगी तो रिसोर्स को रिसोर्स चाहिए उस डिमांड को फुलफिल करने के लिए, फिर वो रिसोर्स मिल जाएगा तो डेफिनेटली जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ओके, इस तरह से मेनली क्या हो रहा है, जो, जो URBANISATION है उसके अंदर, उसके अंदर जो रिसोर्स है, ओके, रिसोर्सेस है वो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो रहे हैं। Okay, then cities as a tool of poverty reduction mechanism. Cities के अंदर मेनली लोग क्यों जाते हैं, ओके, एम्प्लॉयमेंट के लिए जाते हैं, तो एम्प्लॉयमेंट के लिए जाते हैं तो इसका मतलब क्या है, उनको वहाँ पे क्या मिलेगा, ओके, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। It means what, their financial, जो फाइनेंशियल उनकी ग्रोथ है वो होगी वहाँ पे। तो इसी तरह से मेनली जो सिटीज़ है वो पुअर्टी रिडक्शन करता है, मतलब गरीबी को कम करता है, और एक अच्छ-, और एक गरीबी को हटाने के लिए बहुत अच्छा जरिया है सिटीज़, क्योंकि सिटीज़ के अंदर क्या होता है, एम्प्लॉयमेंट होता है। ओके, तो देन अर्बन कंपटीशन, अब कॉम्पिटिटिवनेस, तो ग्लोबल मार्केट को हमें मेनली बढ़ावा देना है। ओके, जो भी सिटीज़ है उनको ग्लोबली उनको तैयार रखना है, उनका जो रोल है, फंडामेंटल रोल जो है, ओके, उनको जो मेनली जो अपना बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करते हैं इन द नेशनल जीडीपी के अंदर, तो हमें उनको बहुत सारी चीज़ों में उनको ओके इंडिपेंडेंट रखना है, सो दैट वो क्या कर सके, अच्छा प्रोडक्टिविटी कर सके, ओके, कैपिटल इंटेंसिटी को बढ़ावा बढ़ा सके, high level of human capital बढ़ाए, ओके, देन इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाए। ये सभी कब हो पाए, हो पाएगा, जब हम क्या करेंगे, उनको, उनका एक अच्छा इंडिपेंडेंट एक मतलब इंडिपेंडेंट रोल दे, रोल दे देंगे, सो दैट जो उनके अंदर कंपटीशन बढ़ेगी और कंपटीशन बढ़ेगी और definitely they will work on the global market, and global market के ऊपर जब काम करना शुरू कर देंगे then definitely all this that is high productivity बढ़ेगी उनकी, कैपिटल इंटेंसिटी बढ़ेगी, okay, high level of human capital बढ़ेगा और ग्रेट लेवल ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर ये सभी जनरेट हो जाएगा। तो सिटीज़ जो है ना, वो एक पावर जनरेटर है रेवेन्यू का, ओके। और ये मार्केट जो, जो भी डेवलपमेंट होता है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो उनको डिसीजन, डेवलपमेंट से रिलेटेड डिसीजन लेने देना चाहिए, क्योंकि जो, जो सिटीज़ है मेनली, ओके, वो क्या है, वो मेनली जो रेवेन्यू जनरेशन का एक बहुत बड़ा सोर्स है। तो उनको डेवलपमेंट से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनमें उनको खुद डिसीजन लेने का अधिकार देना चाहिए गवर्नमेंट को। एंड उनके अंदर सफिशिएंट इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, एडेक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देना चाहिए, ओके, जैसे कि, जैसे कि transportation, communication, power supply, water, sanitation, housing, ये सभी चीज़ें, ओके, मेनली उसके अंदर ये सभी चीज़ें क्या करता है, वो प्रोवाइड करता है, ओके। और ये सभी चीज़ें मेनली प्रोवाइड करना चाहिए सिटीज़ के अंदर। अगर ये सभी चीज़ें हम सिटीज़ के अंदर प्रोवाइड करेंगे तो डेफिनेटली क्या हो जाएगा, वहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी, लोग वहाँ रहने लगेंगे और इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी। तो अभी देखते हैं हम, देखिए यही सभी चीज़ें होने के वजह से किसी किसी सिटीज़ में क्या होता है, डेवलपमेंट बहुत अच्छा हो जाता है, ओके, वहाँ पे इनोवेशन होता है, एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ती है, ओके। तो इससे क्या होता है, मेनली जो नेशनल Environment है, किस चीज़, किस रिलेटेड, मार्केट डेवलपमेंट से रिलेटेड, वो काफ़ी ज़्यादा क्या होता है, बढ़ जाता है, ओके, मेनली इंक्रीज हो जाता है। तो इस तरह से हमने देखा कि जो सिटीज़ के वजह से किस तरह से इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है मेनली, ओके, क्या-क्या ECONOMIC DEVELOPMENT हो रहा है और ये सभी चीज़ें किस तरह से देश के ECONOMIC DEVELOPMENT के ऊपर असर कर रही है। तो सिटीज़ के वजह से अर्बन के अंदर कंपटीशन बढ़ रही है, ओके, देन वो लोग जो सिटीज़ है वो मेनली पुवर्टी को रिड्यूस कर रहे हैं। देन सिटीज़ के वजह से जो रिसोर्सेस है उसका यूटिलाइजेशन किया जा रहा है और इससे क्या हो रहा है, मेनली वेरिएशन हो रहा है ग्रोथ के, मतलब जो सिटीज़ के अंदर जो ग्रोथ है उसके अंदर अगर प्रोडक्टिविटी बढ़ती है किसी सिटीज़ की, कि अल्टीमेटली क्या है, नेशनल का नेशनल डेवलपमेंट हो रहा है, ओके। और इसी अगर हम सिटीज़ को एक हायरार्की के अंदर रखेंगे तो इससे क्या हो जाएगा, कंपटीशन बढ़ेगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, ओके। देन ये एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का एक जरिया है सिटीज़, और इससे क्या हो रहा है, मेनली जो देश का जो अलग-अलग देश के अंदर जो जीडीपी है, ओके, उसमें काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक एंग्लोमरेशन लेके आ रहे हैं, ओके। तो इस तरह से हम देख रहे हैं किस तरह से सिटीज़ जो है, सिटीज़ का जो, जो रोल है, ओके, URBANISATION के वजह से काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक, मतलब इकोनॉमिक रोल जो है URBANISATION के वजह से काफ़ी बढ़ गया है, ओके। तो हमने क्या देखा मेनली कि URBANISATION and ECONOMIC DEVELOPMENT, URBANISATION के वजह से किस तरह से ECONOMIC DEVELOPMENT हुआ है, okay, that only we will discuss in this video. So in the next video we will going to discuss the URBANISATION and social development. So that's all for this video. Thank you, bye bye.